आज हम लोग को बंगलुरु, सीकर और रतलाम जाना है। पहले बंगलुरु और रेणुका पाटिल मैम स्क्रीन पे। Renuka ji hi, good afternoon. Renuka ji, आ, कब क्या करते हो बेंगलुरु में और कब से स्टॉक मार्केट से जुड़े हो आप?
नमस्ते सर। एक साल हो गया सर।
एक साल। और कैसा रहा एक साल का सफर?
अच्छा रहा सर।
आ, मतलब पैसा आ रहा है एक साल में, मतलब पैसा बनाया है आपने, है ना?
अच्छा प्रॉफिट किया है।
अच्छा तो तभी रहता है।
बना है।
कैसे डिसाइड कर रहे हो आप रेणुका जी स्टॉक्स? खुद डिसाइड कर रहे हो या कोई मदद कर रहा है?
अ, मदद कर रहे हैं सर, फंडामेंटल्स देख रही हूँ, आपका टीवी चैनल देख रही हूँ।
हाँ,
अ, चाचा जी है, फिर मेरा फ्रेंड है, अ, सब डिस्कशन करके लेते हैं
नहीं, चाचा जी कौन से? चाचा जी हमारे गाबा सर या कोई और चाचा जी? आपके चाचा जी?
सर। गाबा सर भी है सर और मेरा चाचा जी भी है।
अच्छा, आपके चाचा जी भी हैं। ओके ओके, सॉरी, मुझे लगा चाचा जी हमारे गाबा सर।
हाँ।
ठीक है, तो रेणुका मैम पहला सवाल कौन सा?
मेरा पहला सवाल है सर, subros है, सेवेंटी फाइव शेयर्स है, सिक्स not seven buying है।
हम्म,
मेरा प्रश्न है ये लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है और करेक्शन आता है तो कितना नीचे तक जाता है और ऐड कर सकती हूँ क्या आगे भी?
ठीक बात। सतपुते साहब, पिछहत्तर शेयर्स छह सौ सात की खरीद है, कंसोलिडेट कर एक दायरे में आ गया ये subros का काउंटर। लंबी अवधि के लिए सही पिक है क्या? और गिरावट में क्या ऐड करने वाला स्टॉक है क्या?
जी जी Subros means auto ancillary ना। See, I am not a fundamental analyst, but still जो मुझे जितनी जानकारी है, I think Subros is a auto ancillary stock.
Subros auto ancillary company
हाँ जी, आशीष जी देखिए, हमारा जो व्यू है, जैसे कि हम लोग एफ एंड ओ में काम करते हैं तो हम लोग ज्यादातर एक्साइड को देखते हैं, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज को देखते हैं और ऑटोज में बहुत सारे काउंटर्स है, जैसे कि आज अपोलो टायर्स एक अच्छा लग रहा है। तो मुझे ओवरऑल लगता है कि ऑटो एंड ऑटो एंसिलरीज ये सब अच्छा रहेगा। तो ऑटो एंसिलरीज में से अगर subros है तो मुझे लगता है कि यहाँ पे डेफिनेटली बाय साइड का ही ट्रेड रहेगा। आप इसे में बने रहे, हालांकि थोड़ा एंट्री ऊपर नीचे होगा, देखिए वो तो सब होता रहेगा, लेकिन जब तक ये छह सौ के ऊपर, छह सौ, छह सौ बीस के ऊपर ये मेंटेन है, तब तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं लगती। ऑन the contrary मुझे लगता है कि आशीष जी इसका जो टा, जो टारगेट होना चाहिए वो रहेगा करीबन सात सौ से लेके सात सौ दस का। तो आप कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म भी अगर है तो सात सौ, सात सौ दस के टारगेट के आसपास आप चाहे तो पार्शियल प्रॉफिट टेकिंग कर सकते हैं कि अगर आपने शॉर्ट टर्म मूव लिया है तो। अदरवाइज मुझे लगता है काउंटर में कोई होल्ड करने में दिक्कत नहीं है। अगर बाजार ठीक रहेगा तो ये तो डेफिनेटली आउट परफॉर्म करेगा।
hmm out perform करे, आज भी बढ़िया ही कर रहा है, दो तीन परसेंट मजबूती के साथ खड़ा हुआ है। होल्ड करेंगे रेणुका मैम आपके subros को। सीकर से अरुणा मैम स्क्रीन्स पे। अरुणा मैम, आप क्या करते हो सीकर में और आपको कितना टाइम हो गया शेयर बाजार, स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए या ट्रेड शुरू करे हुए?
Good afternoon sir. मेरे को साल भर हो गया है स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए।
हाँ, और ये सीकर में, राजस्थान में खूब गर्मी पड़ रही है क्या?
और
बहुत गर्मी पड़ रही है अभी।
यस, बहुत बहुत।
हाँ बहुत। अब बारिश आने में टाइम है अभी तो, पाँच दस दिन और लगेंगे कम से कम, है ना?
Yes yes yes.
अच्छा अरुणा मैम, पहला सवाल आपका कौन सा?
सर मेरा पहला क्वेरी है कामत होटल्स के लिए।
हम्म
मेरा बाइंग प्राइस है टू एटी फाइव और क्वांटिटी है two three two three.
Two eighty five कितना टाइम हो गया लिए हुए?
सर हो गया थ्री थ्री फोर मंथ्स हो गया।
ये मतलब जब अभी बीच में करेक्ट हो रहा था तब आपने लिया और आपके लेने के बाद और गिर गया, है ना?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि ये सबसे सब चला था, पर बाकी होटल स्टॉक्स तो इंडियन होटल्स वगैरह वापस हाइस पे आके खड़े हो गए हैं। ये तो ठंडा पड़ गया मामला। कामत होटल्स पे क्या करना है? मेरी खरीद से अब नीचे चल रहा है, दो सौ पिचासी की खरीद है मेरी।
आशीष जी देखिए, चार्टिकली अगर आप देखें तो इसमें जो करेक्शन शुरू हुआ था करीबन तीन सौ पचास तीन सौ साठ के लेवल से, ये एक इंपॉर्टेंट पड़ाव के आसपास है। दो सौ डे में के आसपास दो सौ, दो सौ दस ये इसका एक क्लस्टर ऑफ सपोर्ट है। मुझे लगता है जब तक ये सपोर्ट होल्ड रहेगा तब तक पूरे चांसेस है कि एक बार के लिए चलेगा। और सामने बजट भी है तो कहीं ना कहीं तो देखिए ये ऐसे काउंटर्स होते हैं जहां पे मोमेंटम ट्रैक्शन अच्छा होता है। तो अगर आप देखें फॉर the timing मैं यही कहूंगा आप बने रहे जब तक दो सौ, दो सौ दस का स्तर मेंटेन है। ऑन the contrary मुझे लगता है ये दो सौ सत्तर से लेके दो सौ अस्सी तक एक क्विक मूव मिलेगा इसको प्रोबेबली एक महीने के अंदर ही। तो आप फिलहाल तो दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी के टारगेट के साथ थोड़ा सा आप काम करें और उस लेवल के अगर पार चले जाते हैं तो हम लोग बैठे ही आप फिर से कॉल कर सकते हो।
ओके, पर आप कॉल उठाओगे नहीं तो फिर क्या होगा मेरा?
तो फिर, फिर ट्विटर है ना।
<laughs> अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है।